हेला दोस्तों, UPSC Hindi के ओनलाइन इस्टेटी प्लेटफॉर्म में मैं गौरद रिपाठी आप सभी का स्वागत करता हूँ ये जो प्लेटफॉर्म है इसके माध्यम से दोस्तों हम द्यानिक उत्तर लेखन का भ्यास कर रहे हैं जो कि UPSC और UPPCS में में बहुत महत्वपूर्म का निभाएगा आपके सेलेक्शन में और आज इसी क्रम में हमारा 41 दिन है जिसमें हम अपने सेड्यूल के इसाफ से GS paper 2 और GS paper 3 के एक प्रश्णों का डिस्केशन करेंगे तो आगे बढ़ने से पहले जो एक महत्वपूर्म सुचना है कि अगर आपने अब तक सब्सक्राइब बटन को क्लिक नहीं किया है तो कृप्या इसे जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करें साथ में अगर आपने अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर नहीं किया है तो इसे शेयर करना भी न भूले और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि 2019 की जो CVS वाकी परिच्छा हुए है उसमें मैं हिंदी मीडियम से इंटर्वी में अपियर दुआ हूँ और साथ में मैं IT रुड़की का एक अल्यूम्नाई हूँ तो सीधे हम अपने प्रश्ण के और चलते हैं आज क्या जो हमारा प्रश्ण है GS पर टू का आज समझ सकते हैं एक तरह का बाउंसर प्रश्ण है तो होगा देकिए याँ पर मैंने सीधे लिखा है कि यह बाउंसर कोश्ण है अब मैं कोश्ण पढ़के आपको बता दूँगा आता है तो आपको अच्छे नमबर मिलेंगे नहीं आता है तो इसमें जीरो नमबर मिलेंगे सीधी बात है मैंने आलेडी कई तरह कि आपको question discussion किये कि अगर ऐसे प्रश्ण ना आए तो कैसे करेंगे लेकिन ये इस प्रकार का प्रश्ण है कि अगर आपको नहीं आता है तो आप इसका कुछ नहीं कर सकते मतलब इसमें फिर यही उचीत है कि प्रणाम करके आगे बढ़ जाना ठीक है और जो समय बचा है जो 7-8 मिनट ऐसे प्रश्णों पर आपको बच जा रहा है उसको क्या करना है उसको अन्य question में content सुधारने के लिए देना है हो सकता है अगर क्या पता आपने पढ़ाई अच्छे से की हो एक्स्ट्रा content पढ़ा हो तो हो सकता है ये प्रश्णा आपको आता हो मैं ऐसा नहीं कहा रहा हूँ कि इर्दम impossible ही है हलांकि जब मैं ये प्रश्णा भी solve कर रहा था तो मुझे इसके बारे में बिल्कुल नहीं बता था ठीक है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं question है इंडिया इंटर्प्राइजेज आर्किटेक्चर framework पर एक संचित लेख लिखिए इसके प्रमुक्सिधानतों पर प्रकाश डालते हुए परिछन कीजिए कि किस प्रकार इसका पूर्ण कर हनिमन भारत के वर्तमान साशन परिद्रश को उन्नत बना सकता है तो देखे अगर आपको यह चीज पता है अगर इंडिया आर्किटेक्चर framework तो माली आपको थोड़ा भी पता है कि चलो इंडिया आर्किटेक्चर framework क्या चीज है थोड़ा कुछ भी पता है अगर बेसिक यही पता है माली आपको सिंपल अगर यही पता है क्या इग गवर्नेंस की एक योजना है ठीक है अगर आपको यही पता है तो आप इस question को कर डालेंगे और आपको 3-4 marks मिल जाएंगे ठीक है जैसे मुझे केवल इतना अगर पता चल जाता पहले क्यार यह क्या है केवल एक इग गवर्नेंस की एक नई स्कीम है बस इतना पता चल जाता तो सारा काम हो जाता क्यों इग गवर्नेंस की नई स्कीम होगी तो उसका पूर्ण करेंवन भारत के वर्तमान सासन परदिश को किस प्रकार उन्नत बनाएगा ये बात में लिख लेता आराम से ठीक है इस पर संचित लेख का ये पाट थोड़ा सा छोड़ देता बस के वली यही लिख देता कि अरी गवर्नेंस की एक योजना है और इसका उद्देश है सिडिजन से जो भी एक दो कीवर्ड्स मुझे याद रहता है सेकेंड अर्सी वाले कि सिडिजन केंद्रित मदब नागरिक केंद्रित या सिडिजन सेंट्रिक प्रशाशन उपलब्द कराना सुशाशन की जोस्था करना एक दो मैं फट्टे जो अपने शुद भासा में करते हैं फट्टे बाजी करना फट्टे बाजी करके एक संचिप्त लेख लिग देता प्रमुक सिद्धान्तों पर प्रकास क्या डालता वही जो नेशनल ई-गवर्नेस योजना आपने पढ़ियोगी एनिजीपी सेकेंड एर्थी में एनिजीपी के बारे में दोचार चीने जो पता थी अंतरपचालनियता ठीक है पुनरप्रेयोज्यता वही सब दोचार में इसी धान्त डालके लिग देता अंसर लेकिन मुझे ये भी नहीं पता था इस प्रस्ट में यार ये e-governance की योजना है तो मैं पहले आपको बेसिकली समझा देता हूँ ये है क्या तो देखें सिंपल सा मैं आपके सामने एक उमंग पोर्टल खोलता हूँ यहाँ पर तो यहाँ पर यह उमंग एप है यह एप खोलेंगे आप तो देखेंगे यहाँ पर उमंग है यहाँ पर आप देखेंगे clear लिखा हूए प्रधान मंत्री आवास योजना आयुष्मान भारत योजना आप all services पर क्लिक करिए तो यहाँ पर देखे all यहाँ पर काफी लिखा हूए central state ठीक है यहाँ पर धेर सारी services दी हुई है और आप यहाँ पर अगर state में search करेंगे तो state में आपको देखेंगे line से सारे state का नाम आ जा रहा है ठीक है यानि उमंग पोर्टल basically क्या है एक single platform है ठीक है एक single platform है और single platform के माध्यम से आप क्या कर रहे है कोई भी services चाए वो state की हो या फिर वो किसी जो आप कैसे है state की हो या फिर कोई और जो भी राजी सरकार हो या फिर केंद्र सरकार की कोई भी scheme को यह क्या कर रहा है एक single platform पे प्रदान कर दे रहा है तो Indian architecture framework आप समझे एक तरह से उमंग पोर्टल है अलांकि उमंग पोर्टल पूरी तरह से Indian architecture framework रही है basically Indian architecture framework जिसको हम इंड ये लिख रहे है यह है क्या इसके माध्यम से आपको एक कृत से माए मतलब आपका देखे क्या होगा एक आपका खाता होगा एक single खाता होगा हर व्यक्ति का हर business का भारत में एक खाता चाहे वो business हो ठीक है या फिर व्यक्ति हो individual हो इसका खाता होगा इसको क्या करना है एक portal होगा इसके पास एक portal पर अपना register करा देना है इस व्यक्ति को और business को यहाँ पर उसको government से सारी सेवाई मिल जाएंगी जैसे कि मैंने यहाँ पर एक flow chart बनाया है flow chart आप exam में भी बना सकते हैं दिखे क्या है यह केंद्र सरगार है यहाँ पर राज़ सरगार है धेर सारी इनकी योजनाएं होती है मतलब एक लाग दो लाग इतनी नहीं है मतलब बहुत धेर सारी हजारों तो योजनाएं होंगी अगर आप सब की बात कर ले दो इन योजनाओं को इंडियन आर्किटेक्चर फ्रेमवर्ग एक प्लेटफॉर्म पे सब को मुहिया गराते आपने देखा भी मैंने उमंग गैप में दिखाया एक प्लेटफॉर्म था वहाँ पे क्या है कि इन सरकार की योजनाओं कोंसी है प्रदान मंत्री आवास योजनाओं सारे आप देखे होंगे आपने सारी चीज़े महाँ पे लाहीं से है एक बार उमंग पोटल आप डाउनलोड करके इसको देखे तो नागरिक और बिजनस को सिंगल विंडो प्लेटफॉर्म के मादधाम से सारी एकिकरिच से माय प्रदान करना यही है इंडियन आर्किटेक्ट्चर फ्रेमबर केवल यही है अब इसको लिखना है कैसे है यह बात अब देखते हैं हाला कि अब डाउट्स कम आने लगें और अब मुझे उमीद है कि आप लोग प्लेलिस्ट देखना चालू कर दी है ठीके आपको क्या करना है प्लेलिस्ट एक बार अवश्य खोलना है फिर भी मैं कुछ दिन तक अभी यह जो सूचना है वो लगतार जारी रखूँगा जब तक वो प्रॉब्लम पूरी तरह से दमाप्तन हो जाए तो आप देखेंगे अधिकांस चीजी हमने लगबग चर्चा कर लिए चाए वो स्मार्ट नोट्स कैसे बनाना हो चाए GS1234 को कैसे पढ़ना है 2021 में तयारी करनी है तो क्या करना है 2020 में एक्जाम देने जा रहे हैं तो प्रिलिम्स के लभी तयारी कैसे करें करेंट अफेर्स कैसे पढ़ें हर चीज के बारे में एक्जाम प्रिलिम्स दे रहे हैं प्रिलिंस में तुक्का कैसे मारे, हर चीज के बारे में यहाँ पे हमने discussion already मुहिया करा दिया, तो कृपया एक बार इसको जरूर देखें, और जो हमारा आज का discussion है, और जो रोज का discussion होता है, उसका PDF आपको टेलिग्राम चला, at the rate UPSC Hindi with Gorov पर मिल जाएगी, तो इस बात को भी युक्तर लिखना है, ठीके, इंग्लिश में मैंने प्रस्न नहीं पड़ा था, इंग्लिश में पड़ जिता हूँ, write a short note on India Enterprises Architecture, ठीके, India Enterprises Architecture है, मैं बारबार India Architecture Framework बोलाँ, Framework, highlighting its main principle, examine how its full-fledged implementation can improve the existing governance landscape of India, अच्छा, अब आप यह समझेगा, पहला पाट आपको यह करना है कि एक संचित लेक लिख देना है, यह बात आपको मुझे उम्मीद है कि समझ भी आगए होगी, सीधे-सीधे दिख रहा है, फर्स्ट पाट यह है, दूसरा पाट कहरा है कि प्रमुक्सी धानतों पर प्रकास डालिए, दूसरा पाट यह हो गया, तीसरा पाट कहरा है, अब परिच्छन कीजिए कि इसका किरियानमन, किस प्रकार वर्तमान सासन के परिद्रिश को उननत बना सकता है, तो आपको यह समझ भाग है, इस दात को आपको दिमाग में क्लियर रशेना चाहिए, लिखना आपको 150 शब्दों में, तीन भाग हैं, और तीनों भाग आप देखे इस और टाइम दोनों बसता है, ऐसे प्रस्णों में निशकर्ष हम क्या करते हैं, बहुत छोटा या न के बराबर लिखते हैं, जनरली अब यही चीज़े मुझे आपसे डिस्कुशन करनी थी, ठाकि आपको यह बात समझ में आ सके, हर कोश्चन आप बहुत अच्छे तरीक इसके एक नंबर काटूँगा, तो उसको कम सकम सातोना पुरसकार मिल जाएगा, कि चलो भाई, इसने निशकर्ष लिखा है, आपको क्या करना बस एक लाइन का निशकर्ष लिखना है, इस से ज़्यादा आप पस इसपेस बिलकुल नहीं है, ठीक है, तो हम बिलकुल समय नह देख रहे होंगे, तो आपको खुद अब तक समझ में आ गया, मुझे उमीद है, कि प्रश्ट में किस तरह से, और मैं उमीद रखता हूँ कि आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे, क्या कुछ इससे फाइदा हो रहा है, यहामें ऐसा बंद करना चाहिए, ऐसा कुछ आप ब लगी होगी, क्योंकि यार लगबख 60-70 प्रश्ट नाम और लेडी और पर दे हमें एक एक कर रहे हैं, जादे कर भी नहीं रहे हैं, तो आपको समझ में भी अच्छे से आ रहा होगा, तो यहाँ पर दिखे मैंने क्या बता है, सीदे भूमी का पर वही लिख दिया, इंडिय निश्कर्श में आगे की रहा, जो मैंने का कि बहुत एक लाइनर, इससे जादे निश्कर्श नहीं लिखना है, ठीक है, और यह मैंने आलेडी आपको दिखा दिया, कि उमंग आप आप देख सकते हैं, कि इंडिया जो आर्किटेक्चर, ठीक है, इंडिया इंटर्प्राइ इंडिया कि क्या है, वन गवर्मेंट, ठीक है, वन गवर्मेंट, मतलब चाहे केंद्र हो, चाहे राज हो, देश के नागरिकों को इससे कोई लेना देना नहीं, केंद्र उनको सबसीडी दे रहा है, राज उनको सबसीडी दे रहा है, यह केंद सरकार की योजना है, इससे का अगला हुई भागों में दोडाने से अच्छा है नागरिकों को वन गवर्मेंट की सुविधाउपलत की जाए ऐसा एक प्लेटफॉर्म हो उसके पीछे ये लोग छुपे हों केन सरकार राजी सरकार इसके पीछे चुपे हों ये माली एक परदा लगा दिया और परदे के पी तो क्या है उद्देश देश में विद्दमान इगवर्नेंस प्रियासों को एकिकरित एवं सुविवस्थित करना है इसमें प्रतेक व्यक्ति का एक खाता होगा उसके माद्यम से वह समस्त सरकारी सेवाओं का लाब उठा सकेगा उधारन के तोर पर उमंग एप इस दिशा म कर देंगे तो उससे क्या हो जगा एक जगा पर प्रताकर देंगे तो क्या हो जाएगर विद्दमान इग प्रियास एकिकरित एवं सुविवस्थित हो जाएंगे ठीक है फिर मैंने बेसिक राइटेरिया बटा दिया चिसमें होगा बिजनेस का एक खाता होगा उसके मादम से वह समस्त सरकारी सिमाओं का लाब उठा सकेगा अच्छा देखिए यहाँ पर मैंने इसी लिए एक फ्लो डाइग्राम बनाया और ऐसा जब प्रशना आई एक्जाम में तो मैंने एक तरह से फ्लो डाइग्राम के मादम से यहाँ पर लिख दूँगा इंडिया अर्किटेक्चर फ्रेमवर्ड तो यह समझाने का प्रयास मैंने फ्लो डाइग्राम के मादम से किया है अब सेकेंड पार पूचाता इसके सिधांत बताईए सिधांत बिल्गुल to the point लिखना है इसमें कुछ आपको explanation नहीं करना है तो पहला सिधांत क्या है SDG linkage है देखें सिधांत number one SDG linkage है किसीच का SDG linkage बैई जो भी प्रदर्शन है जैसे इंडिया आर्किटेक्चर फ्रेमवर्ड में आपने देखा हुआ कई धेर सारी गवर्मेंट की स्कीम है जैसे गवर्मेंट की एक स्कीम है प्रधान मंतरी आयुष् SDG index से क्या करेंगे देखेंगे जो सतत हविकास लच है उसको प्राप्त करने की दिशा में यह जो इसकीम से हमों कितना फायदा कर रही है तो उससे हम क्या करेंगे प्रदर्शनों का मापन करेंगे SDG index बनाया जाता है इसके लिए ठीक है दूसरा one government को प्राप्त करने है सेवाओं की पहचान किजिए यह देखा जाएगा किया रहा ऐसी कौन सी सेवाओं सकती है जो इस प्लैट्फॉर्म के माद्यम से प्रोवाइड की जा सकती है जैसे वही विद्दूत जल पानी बैसिकली क्या किया जाएगा पहले एप बना देंगे ठीक है हम ऐसे करेंगे आ राज सरकारों को और इस्थानी सरकारों को भी इंटिग्रेट किया गया है ठीक है उमंग एप भी आप देखेंगे तो उमंग एप भी राज सरकार और जो इस्थानी सरकार है इसको इंटिग्रेट किया गया है तो पहले हम क्या करते हैं एक एप बना देते हैं इसके बाद कर देते हैं तो इससे क्या होता है हमें पता चल जाती है कौन सी सेवाओं की हम प्रदान करने वाले हैं इसके मादम से ठीक है तो उन सभी सेवाओं की पैचान की जाएगी कि कौन कौन सी सेवाओं है जो इसके मादम से दिया जाएगा जैसे एक दो एक्जामपल और बताता हू आपको ये दोनों चेक करना है कि ज्यान दूत और लोकमाडी किस मतलब राज्य की e-governance योजना है मुझे याद है मैं जान बूच के कंचूज करा रहा हूं आप लोगो ताकि आप लोगो के बार Google पर सर्च मारेंगे ये दोनों तो आपको डिटेल में पता चले है और जब आप एक्जांपल में कोट करेंगे तो उसको पता चलेगा तो आपका काम ये कि नीचे गमेंट स्रिक्षन में बताना है कि ज्यान दूत और लोकमाडी किस सरकार की किस राज्य सरकार की e-governance प्रोजेक्ट है और उसके बारे में आपको क्या करना है थोड़ा सा तयार करना है ठीक है हाला कि आपने सेकेंड एर्सी पढ़ी होगी तो उसमें क्लियर लिखा हुआ है यह हो गया थर्ड डेटा साजाकरन एक जो तीसरा इसका सिध्धानत हो गया वो क्या हो गया तो देखिए पहला सिध्धानत क्या था? HDG linkage इसको बकसे में कर दीजे, सब से चार रहेगा दूसरा सिध्धानत है one government तीसरा सिध्धानत है data साजाकरन और mobile first ठीक है तब क्या है data साजाकरन सभी सरकारी भी भागों के मत data साजाकरन होगा यानि आपको क्या करना होगा तो अलग-अलग data, अलग-अलग विभागों के पास नहीं जाएगा, data जो duplication हो रहा है, वो सब कम किया जाएगा, बेसिकली cloud computing, आपने सुना होगा cloud computing, मेग राज पहल, ऐसा आपने सुना होगा, मेग राज पहल, ये भी देखे किस government की है, महाराष्ट government की, ठीक है, तो ये सारी जो पहले अंगों के, उनसे क्या किया जाएगा, सभी भागों के मद दे data अपने आप पहुचाया जाएगा, for example, आपने अगर newspaper आप पढ़ते होंगे, या फिर current affairs की magazine ही पढ़ रहे होंगे, जो कि मैंने बढ़ाया है, तो आपने सुना होगा once only principle, हाल में लाए गया once only principle, ये किस संगठन द्वारा लाए गया है, तो इसको ध्यान में रहे हैं, ये लाए गया है European Union द्वारा, once only principle, once only principle मे क्या होता है, basically ये होता है कि हम data जो भी नागरिक है, वो data एक बार देता है government को, और government को माली ये नागरिकों से फिर से data के आशकता होती है, तो government बार बार नागरिकों के पास नहीं आती है, अपने जो department है, उनके बीच में data अंतर विभागिये परचाल नहीं आता होती है, औ data अपने आप पहुँच जाता है, ठीक है, तो बार बार जनता को परशान करने से अच्छा है, आपस में ही data का इस्थानतरन हो जाए, तो ये है once only principle, European Union, उसी तरीका का कुछ-कुछ ये भी है, data साजाकरन इस प्रकार किया जाएगा, mobile first, तो आप जो उमंग, जब उमंग एप खोलेंगे न, तो clear देखेंगे, धेर सारी भासाय लिखिए है शुरू में, और clear लिखाव है कि ये government की mobile first scheme का प्रयास है, कि mobile, भाई, आज गद सबके पास ही smart phone है, आप देख रहोंगे, आरोग इसे 2 है, खुब चला है, कोरोना वा governance, ठीक है, mobile governance, अब आते हम last part पे, कि इसके कारणवन से साशन पर इद्रिश में सुधार कैसे होगा, तो देखेंगे, पहला, निउन्तम सरकार, अधिक्तम सुशाशन, क्या है, minimum, government, maximum governance, mg, mg, इसको बोलते हैं, ठीक है, तो आपको पता हुगा, जो वरतमान सरकार है, उनका व थोड़ा सा वर्ड न, आप अगर सुशाशन यूज करेंगे साशन की जगा, तो थोड़ा जादे अच्छा होगा, थोड़ा examiner के विभाग में जादे क्लिक करता है, ये थोड़े अच्छे keywords है, तो क्या है, निउन्तम सरकार, अधिक्तम सुशाशन, अब सीधी बात है, इस हर डाटा यहां पर दे दिया, इस से जिस विभाग को जाना था, उस विभाग पर पहुँच गया, तो ना यहां पर जाम लगा, ना यहां जाम लगा, मलग कहीं जाम ने लगया, पहले क्या होता था, आप इस विभाग में जाते थे, मालिज आपको BSNAL का SIM लेना है, तो यहां नहीं मिलेगा, अंदर जाहिए, वहां गयते थे, अंदर नहीं मिलेगा, बाहर जाहिए, इदर उदर आपको भगाते रहते थे, फिर कैते थे, आप आखरी में थाकार के चपरासी से पूस्ते तो बोलता था रहे है, जो साप SIM देते हैं, वाज आये नहीं है, यह समस् यही काम कर रहा है, यह क्या कर रहा है, गवर्मेंट को अधिक प्रतिसपर्धी बना रहा है, ठीक है, वही मैंने लिग दिया कि सब की छमता में व्रिदी करेगा, ठीक, आत्म निर्बर भारत बनाएगा ना, ऐसे ही समझ लीजीगा, फिर क्या है, सेमाय प्रदान करने की ला प्रतिसपर्धी बनाएगा, एक जगा है, इंटरनेट से ही सारी जगा ट्रांसफर कर दिया, तो सेवा प्रदान करने की लागत में भी कम होगी, और प्रयासों में दुहराओ भी कम होगा, वैसी दी बात है, आप इधर भी फाइल लेके जाते थे, आप उधर भी फाइल ले प्रतिकार के मद्ध तीवर सूचना आदान प्रदान से उत्पादक्ता में व्रिधी, और यह आप समझ सकते हैं, क्यों बोला हूँ, क्योंकि मुके शंबानी कह चुके है, डेटा इस न्यू आयल, ठीक, ऐसा बोल चुके है, अब ये समझीगा, ये बात क्यों बोली गई, डेटा से क्या होता है, अब डेटा आपके पास पता है, जिससे मुझे पता है, मालीजे, फ़र इजामपल, मुझे पता है, कि ये जो मेरा चैनल है ये यूट्यूब पर, और मैं डेटा रेगुलर देखता हूँ, मैं आपसे ओलेडी बोला है, कि मैं अनालिसिस खुब करता ठया हुए, तो इस बात को ध्यान में रखते हूँ, क्या हो रहा है, उत्पादक्ता में वृति इस प्लेटा की कैसे हो जाएगी जब मैं डेटा का इनालिसिस कर रहा हुँ, ठीक है, यानी स्टीवर सूचना का आदान-प्रदन, ठीक है, और ये कैसे ले रहा हूँ, आप द कोई भी इंडस्ट्री है उसकी डिमांड है कि उसको ऐसी सर्फेस चाहिए तो गौर्रमेंट कहा रही है ठीक है मैं ऐसी सर्फेस क्रियेट कर देंगे यानि सुच्रा का जितना जादे अधान-प्रदान होगा ठीक है उतना अच्छा उपादक्ता में व्रिदी होगी किसकी सब की और आप चाहिए तो यहां पर यह भी फ्लो चार्ट बना सकते हैं यहां पर लिख सकते हैं नागरिक यहां पर लिख सकते हैं बिजनस यहां पर लिखते हैं गवर्मेंट और यहां पर क्या कर सकते हैं इनके बीच में इंटर लिंकेजेज दिखा सकते है ठीक है यह दो चा artificial intelligence को भीड़ा देंगे जो कुछ सामानी सूच रहा है वो आपको artificial intelligence से पतान चल जाएगा तो इससे क्या होगा नागरिक केंदृत प्रशाशन की दिशा में उचीत करम होगा और देखें ये सब keyword है जो आपको लिखने है जो exam ने रहे वो ये सब keyword खोज रहा है क्या खोज रहा है citizen centric administration ठीक है तो ये बात आप देखेंगे क्यों कहां से उठाई syllabus से ये सब keywords आपको ध्यान में रखना होगा ठीक है अब मैंने एक line का निशकर्ष लिगा सब सीमा obviously कम पड़ दी थी तो लिखा है इसपस्ट है इंडिया architecture framework देश को ज्यान संचाली तर्थव्यस्था बनाने में महत्वपूर कदम सिद्ध होगा यहां पर सिद्ध लिख दीजेगा सिद्ध होगा ठीक है तो मतब क्या होगा देश को इससे क्या हो रहा है data based basically जो हमारा भारत भारती अर्थ व्यस्था है वो किस से based हो जाएगी data based हो जाएगी और e-governance में सारी सूचनाई मिलेंगी सारा काम e-governance हो जाएगा बहुत अच्छा अच्छा देखने में लग रहा है है ना लेकिन problems भी है तो वो सब लिखने के अभी जरुवत नहीं है पूछा नहीं था तो क्यों लिखे ठीक है और ना मारे पास इस पेस टाइम है लिखने का तो ये प्रश्ण से आगे बढ़ते हैं अब second प्रश्ण के ओर जिसकी हम केवल structuring करने वाले हैं अब देखे प्रश्ण क्या एक बार हिंदी में पढ़ देता हूं प्रश्ण समुद्री जीवन प्रती वर्श्ण समुद्र में पहुशने वाले लाखो टन प्लास्टिक कचरे के कारण और पूर्णिय छती का सामना कर रहा है इस संदर में समुद्री पारिस्थिरी की तंतर पर प्लास्टिक प्रदूर्शन के प्रभाव का परिछन कीजिए और इस तम जो आता लिखना चालू कर दे Marine life is facing irreparable damage from the millions of tons of plastic weights which ends up in the ocean each year In this context, examine the implication of plastic pollution on marine ecosystem and suggest some measures for addressing this problem मैं सोच रहता कि सीधे ये वीडियो में ही यहाँ पे discussion कर दूं कुछ पॉइंट लिखू नहीं, फिर मैंने का थुड़ा पॉइंट लिख देता हूं ताकि आप लोगो जाते अच्छे समझ में आएगा जो लोग PDF देख रहे हैं सिर्फ उन लोगों को भी कामा जाएगा तो देखें, ऐसे प्रश्ण का introduction कैसे लिखते हैं पहले मैं प्रश्ण बता देना हूं कितने parts हैं इसको समझ देजे थोड़ा explain कर देना आप parts को मैंने आज बहुत लिखा नहीं है इसमें क्योंकि चीज़ें आप मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ रहे हूंगी और structuring part अब आप खुच से कर पाएगे तो पहला part बोला है संदर्व दे रहे किसीच का कि समुद्री जीवन प्रती वर्ष समुद्र में पहुचने आले लाखों टन प्लास्टिक कच्रे के कारण अपूर्णिय च्छती का सामना कर रहे है ठीक है इस संदर्व में आपको इस बात को थोड़ा explain करना है कि लाखों टन प्लास्टिक कच्रा समुद्र में पहुच रहे है इस बात को आपको थोड़ा सा बताना है ठीक है क्योंकि इस संदर्व में प्रशने पूछा गया है तो introduction पार्ट आपको यही संदर्व समझा देना है अब इस संदर्व में समुद्री पारिस्की तंदर पर प्लास्टिक प्रदूशन के प्रभाव का परिक्षन कीजिए दूसरा पार्ट यानि मुखिभाग का पहला पार्ट हम कह सकते है यानि आपको क्या बताना है marine ecosystem में plastic pollution का क्या effect हो रहा है और इस समस्या के समाधाने तो कुछ उपाई सुझाई यह आपका दूसरा part B part हो गया उपाई बताना है अब देगे यहाँ पर पूछा गया उपाई बताना है माल जे नहीं पूछा होता केवल यहीं पर उपाई अपने मन से बता देते यहाँ पर क्लियर पूछ दिया गया उपाई बताना है तो आपको ध्यान रखना है जब ऐसे क्लियर पूछता उपाई बताना है तो इसका मतलब आपसे थोड़ा सा explanatory उपाई मान रहा है मतलब आपको पचास शब्दों के आजपास मतलब इसको भी आपको एक पाट मानते हूँ आंसर करना है उसमें क्या था निशकर्ष में हमारे उपड़ था जो मनकरा वो उपाई लिख दिया जहां से मनकरे एक दो कुछ उपाई बता दिये यहां पर आपको proper solution देना है अच्छे खासा 50-60 शब्दों में solution देना है इसके साथ ही जब ऐसा clear boost देता है क्योपाई बताईए तो आप क्या बता सकते हैं साथ में निशकर्ष में कुछ सरकारी schemes को बता सकते हैं कि ऐसी schemes चलाई गा रही है जैसे यहां पर marine eco system के लिए blue flag certification आपने सुना होगा इसके लिए clean seas campaign सुना होगा ठीक है आपने यह सुना होगा कि भारत सरकार ने single use plastic को ban कर दिया है तो दो चार शीज़े जो आपको पता है आप क्या बता सकते हैं कि ऐसा ऐसा प्रयास किया जा रहा है ठीक है marine eco system को बचाने के लिए ठीक अब हम देखते हैं क्या लिखना है क्या में पता है ऐसे प्रश्णों में introduction कुछ आंकड़ों के साथ लिखिए कि plastic production के कुछ आंकड़े ऐसे हैं अच्छा माली आकड़े नहीं आदे तो क्या लिख दिज़े लाखोटन यहाँ पे लिखा हुआ है ना लाखोटन plastic कच्ड़े के कारण तो आप भी लिख दिज़े कि प्रतिवर्श समुद्र में लाखोटन कच्ड़े पहुंसते हैं एड कर दिज़े साथ में कहां से पहुंसता है सीधा plastic बह के पहुंच जाता है दूसरा नदियों-दियों के मादधम से पहुंच जाता है उद्योग सीधे प्रवाइद करते हैं और हमारे जैसे लोग जब जाते हैं गोवा घूमने तो यहां करते हैं बीच पे बोटल फेक देते हैं इस वज़ा से भी कच्ड़ा पहुंसता है इसके अलावा और प्लास्टिक का जो समुद्र का सोर्सेस है वो कहां पे है नाव जो नाव चलती है जो मचलियां मारने के जाल होते हैं वो बेसिकली सबसे बड़ा एक का सकते हम मरीन प्लास्टिक का सोर्स है ता आपको कुछ सोर्सेस बता देने हैं कहां से पहुंचता है। मैं आकड़ा बता दे रहा हूं यहां पे आप इसको नोट कर लें चाहें तो प्रतेकवस दस मिलियन टन एक अनुमान के अंसार समुद्र में इतना प्लास्टिक प्रभाइत होता है। कुछ जो चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है आंसर लिखते समय जो होना चाहिए आंसर में प्रजेंट और एक्जामियार खोजेगा। माइक्रो प्रफ्लास्टिक का बहुत सारा धेर है। तो देखे, आप basically ऐसे परश्णूम क्या सकते हैं, समुद्री पारितंत पर प्रवाओ, कैसे लिख सकते हैं आप इसके आंसर को ऐसे लिख सकते हैं, समुद्री जीवों पर प्रवाओ, ठीके, ऐसे एक हेड़िंग डाल दिजए, समुद्री जीवों पर, अब इनको क्या लिख दीजे, सीधा, जो आप देखेंगे, कई मचलिया होती है, खाखा के मर जाती है, वेल मचलिया आपने देखा होगा, हाल में न्यूजिलन के तटपे मिली थी, उसके पेट में कई किलो, कई सो किलो प्लास्टिक मिला था, इसका कुछ एजाम पड़ दा द आप क्या बता सकते हैं, समुद्री जीवों पर प्रभाव, जो भी है, प्लास्टिक प्वलूशन क्या करता है, रोग, पैथोजन का बहुत बढ़िया, मतलब आप क्या सकते हैं, पैथोजन अपने साथ में बहुत अच्छा एक कैरियर होता है, पैथोजन मतलब वाइरस, ब पारितंत्र में एवल समुद्री जीव जन्तु ही थोड़ नाएंगे, क्या आ सकता है पारितंत्र में, जो अजयविक कारक है, अजयविक कारक मतलब तटीय अर्थवियस्था एवं तट पर प्रभाव, और तटीय अर्थवियस्था म क्या, बाई गंदगी हो जाएगी तो लोग पर return करने नहीं आएंगे, दूसरा प्रवाल बित्तियां बहुत मार दी गई है, इसके कारण, प्लास्टिक पल्यूशन कारण बहुत जादे मर जाती है, तो और दृष्टिता कम होती है, इन चीजों से आप बेसिकली यहाँ पर बता सकते हैं, प्लास्टिक जीवों पर प्रभाव, और 1,2,3,4 पॉइंट लिखोगा, जै वित्ता छती, उदारण, वेल मचली खा लेती है, तैरने में इनके सीधे-सीधे बादा कोता है, प्लास्टिक माल यह जीपी-जीपी से तैर के जाना है किसी मचली को, तो ग्रेट पैस्फिक गार्वेज पैस से तैर के पार हो नहीं पाएगी, तो वो प्रभलम आती है, इसलिए पैथोजन, जिससे प्रवालों में रोग होता है, ये भी मैं बता चुका हूँ, तटिये छेतर में कूडा कचरा, नेस्टिंग स्थल, ये भी बता दिया, रसायनों का रिसा होता है बाई, प्लास्टिक स ठीक है, अब समाधान की बात, यहाँ पर आपको ध्यान रगना है, समाधान थोड़ा एक्स्प्लिनेटरी होना चाहिए, आज़ा समाधान आप सोचेंगे, माल ये प्लास्टिक पल्यूशन का समाधान करना है, तो कैसे समाधान करेंगे, एक भाई, जो वर्दमान में समाधान करना है, अब भविश में रोकना है, तो भविश में कैसे प्लास्टिक पॉल्यूशन आखिर में जन्म क्यों ले रहा है, दो कारण यार, इसके डिमांड बहुत ज़ादा है, पहला कारण ये, दूसरा करन सप्लाई भी बहुत ज़ादे है, तभी तो प्लास्टिक हो रहा है तो आप basically इन तीनों अगर factors पे सोचेंगे तो आपको answer तुरं तुरं समधान का मिल जाएगा और हर प्रस्च में आपी इस तरह से अगर सोचें basic में जाके एक्दम कि बाई कोई समस्या का समधान करना है तो आप क्या कर सकते हैं, सुच मजीवों यहम तखनीक का प्रियोग कर सकते हैं, जैसे बुर्खेल्ड एरिया, स्क्यूडोनो मास्ट, यह दो-तीन जिवानू हैं, यह लोग को देखा गया कि प्लास्टिक और जो पेट्रोल पॉल्यूशन है, उसको खा जाते हैं बहुत जल्दी, ठीक है, दूसरा, एंजीवो और स्विज सोसाइटी का प्रियोग करके प्लास्टिक हटवाईए, एक्जामपल मैंने अल्रेडी दे दिया है, क्लीन सीज केमपेंट, यह बताया है, ठीक है, डिमांड कम कर दीजे प्लास्टिक की, तो कैसे डिमांड कम करेंगे, भाई, प्ल प्लास्टिक केमपेंट चलाईए, ताकि लोग कम यूज करेंगे प्लास्टिक, ठीक है, सप्लाई कैसे रोकेंगे, भाई, सीदे दंडे अमपूर स्खार, बैन लगा दीजे, देखा होगा आपने, काफी बैन है, प्लास्टिक, यूपी में तो बिल्कुल बैन है, और गौ आप इसका समधान दोगे, आपने देखा होगा, एक्स्टेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पोंसिबिल्टी, ये सब सुन रखा होगा, ठीक है, जै वित्ता, जो जै अफ्सिष प्रबंधन नियम है, या प्लास्टिक अफ्सिष प्रबंधन नियम है, इसके अलमाद जो ई अब में अब एक कॉमन चीज आ गई है, एक्स्टेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पोंसिबिल्टी, उसका यूस करिए, सप्लाई एक कम करने करें, तीसरा, अफ्सिष प्रबंधन पर ध्यान दीजे, भाई जो प्लास्टिक अफ्सिष प्रबंधन हो जाए, और चक्री सबस्था, ठीक है, तो इस तरह से आप आंसर लिख सकते हैं समधान, और मैंने बताया कि कुछ स्कीम सी विता सकते हैं, तो मुझे दोस्तों उमीद है कि ये जो आज का डिस्कुशन है ये आपको समझ में आया होगा, और हमारे चैनल साथ जुड़े रने के लिए आपको बह सब्सक्राइए, धन्यवाद